Hello everyone, good evening guys, good evening everyone. कैसे हो सब? Audible? Audible to everyone? Good evening everyone, जय हिंद, welcome to CDS ACADEMIA. Audible है सबको? जल्दी से बताएंगे so that we can start. चलो, so guys once again I welcome you all to CDS ACADEMIA. और आज के सेशन में हम अपने कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs की हम बात करने वाले हैं। कुछ ऐसे Current Affairs हम डिस्कस करेंगे जो मोस्ट प्रेडिक्टेबली आपको आपके एग्जाम में परसों देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये चीज़ नोटिस की गई है कि जो रिसेंट मंथ के जो Current Affairs होते हैं they are much more important than the older months, अगर हम सीडीएस के एग्जाम की आपकी बात करते हैं, ठीक है। बाकी don't worry, exam बहुत अच्छा होगा, हम सब लोगों ने मिलकर काफ़ी सारी मेहनत की है। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको पेपर को डील करना है, क्या क्या चीज़ आपको ध्यान रखनी है while solving the question paper, जिससे कि you can maximise your own score. चलिए, तो with this positive thought let's start with our today's class. और पहले हम Current Affairs discuss कर लेते हैं, फिर आराम से बातचीत करेंगे एग्जाम को लेके। टेंशन तो हो रही होगी सबको, लेकिन हर चीज़ का इलाज है। जिनका एग्जाम निकलेगा वो शांति से निकलेगा, टेंशन लेकर के नहीं। चलो, तो इंपॉर्टेंट कुछ Current Affairs हैं, फटाफट से हम इनको रीड आउट कर लेते हैं जो आपको यहीं पर रिटेन हो जाएंगे, इतनी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। बस यहाँ पे क्लास देखो, क्लास के बाद एक दो बार रीड कर लेना 10 से 15 minute, then you will be able to retain them और ऑप्शन देख के आप सॉल्व कर लोगे। चलो, सो शुरू किया जाएगा। इस जोश दिखाओ थोड़ा, ठीक है, इसी के लिए तैयारी कर रहे हैं इतने दिन से <laughs> परसों के लिए। चलो, तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। हमारा इसरो है, विशाल कह रहे हैं हेलो सर, हेलो विशाल। चलो, हमारा इसरो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो Indian Space Research Organisation is going to launch Chandrayaan 3। तो चंद्रयान 3 हमारा लॉन्च करने वाला है, which will be launched in August 2022। ये आप याद रखोगे कि Chandrayaan 3 mission is going to be launched by our ISRO. Second one is Param Pravega. Param Pravega अब एग्जामिनर पूछ सकता है कि it is a term related to, तो this is basically a very powerful super computer. हमारी इंडिया ने एक सुपर कंप्यूटर बनाया Param Pravega, and that is going to be installed and commissioned at IIS Bengaluru, that is Indian Institute of Science Bangalore में ये आपका इंस्टॉल होने वाला है परम प्रवेगा। तो याद रखेंगे इसको। तीसरी बात पर चलते हैं, अब कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज डिस्कस कर लेते हैं जो फेब और मार्च से रिलेटेड हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रेडी है सर? यस सर, चलो बहुत बढ़िया। तो हमारी जो इंडियन एयरफोर्स है, तो इंडियन एयरफोर्स ने सिक्स्थ एडिशन यानी कि छठवीं बार ईस्टर्न ब्रिज 6 एक एक्सरसाइज है जो कंडक्ट हुई। तो सीधे सीधे, ठीक है, गगनयान भी आ रहा है, वेरी एक्साइटेड। हाँ, तो हमें सिंपल सी बात याद रखनी है कि भाई IAF has conducted sixth edition of Eastern Bridge six exercise with Oman, कि हमारी ईस्टर्न ब्रिज सिक्स एक्सरसाइज जो होती है वो किसके साथ होती है, ओमान के साथ होती है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें से इतने डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, तो बड़े ध्यान से इसको मेरी बात को सुनो और रीड कर लेना दो तीन बार बस, ठीक है। चौथी चीज पे चलते हैं। फिर हमारी एक और एक्सरसाइज है कोबरा वॉरियर टू, और कोबरा वॉरियर टू जो है that was basically organised between England and IAF, और आईएएफ की तरफ से उसमें फाइव तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट ने हमारा तेजस ने पार्टिसिपेट किया। चलो अब देखो, अब देखो तीन चार चीजें आपको याद रखनी है। इसरो हमारा लॉन्च करने वाला है चंद्रयान थ्री, परम प्रवेगा क्या है, सुपर कंप्यूटर है, आईआईएम बेंगलुरु में इंस्टॉल किया है। आईएएफ ने ओमान के साथ मिलकर ब्रिज सिक्स एक्सरसाइज की है, और cobra warrior two is basically exercise between England and India, जिसमें इंडियन एयरफोर्स की तरफ से जो है तेजस ने पार्टिसिपेट किया। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं, there is one more military exercise that is winter camp, ठीक है। और winter camp is basically a joint military exercise of your NATO countries, जो आपकी नाटो कंट्रीज हैं उनकी मिलिट्री एक्सरसाइज है। नेक्स्ट आइए, अब हमारे इंडियन रेलवे ने, हमारी इंडियन रेलवे ने एक ऑपरेशन शुरू किया जिसका नाम है आहत, ठीक है। अब आहत जो है हमारा ऑपरेशन, वो सबसे पहला क्वेश्चन तो बनता है कि भाई किसने लॉन्च किया, तो that was basically launched by the railway protection force, जो आपकी आरपीएफ है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। और ये बेसिकली क्यों किया गया, to curb the human trafficking. भाई ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए, trafficking is basically the trade, ठीक है, जो ट्रेड होता है ह्यूमंस में, खरीदा है बेचा जाता है, ऐसे गुलामों की तरह हम पहले बेचते थे। तो Aahat is basically the operation introduced by the RPF, जिससे कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग को कम करने का चैलेंज हमने लिया। नेक्स्ट आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं national centre for excellence in carbon capture and utilisation, NCOE CCU has been established at IIT Bombay. तो आपको याद रखना है कि something related to carbon capture and utilisation has been installed at IIT Bombay. और जो भी चीजें न्यू न्यू इंस्टॉल्ड होती हैं, जो पहली चीजें होती हैं किसी भी स्टेट के अंदर, वहां से काफी सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। मैंने पिछली क्लासेस में भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स पढ़ाए थे जो अलग-अलग स्टेट्स में हमारे पहली बार हुए, तो वो भी हमारे लिए काफी ज्यादा जरूरी थे। And I hope you all have memorise them and revise them, ठीक है, याद है पुरानी क्लासेस। चलो, तो हमारा जो national centre for excellence in carbon capture और यूटिलाइजेशन कहां पे होगा, that will be established at Bombay. Next आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं। अब हमारे इसरो ने एक जो है सैटेलाइट लॉन्च की EOS four, and EOS four is basically observation satellite. ये हमें ऑब्जर्वेशन करके देखा डिफरेंट डिफरेंट चीजों के, ठीक है। तो EOS four has been, अगर आपको पूछा जाए कि भैया किसने लॉन्च की है, तो वो इसरो ने लॉन्च की है, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट आते हैं, और उसमें यूज किया गया हमारा P S L V C fifty two, इतनी सी बात। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट है आपका COP south twenty two. COP south twenty two is basically the airlift exercise held between US plus Bangladesh.
ठीक है, तो जो कोप साउथ 22 है वो एक एक्सरसाइज है आपकी एयरलिफ्ट एक्सरसाइज जो कि कंडक्ट करी गई बिटवीन टू कंट्रीज। पहली है आपकी भैया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वही अमेरिका जो बहुत बोलता है लेकिन कुछ करता नहीं। दूसरा है हमारा बांग्लादेश, अपना भाई बांग्लादेश। दूसरी चीज नेक्स्ट आओ, एशियाज लार्जेस्ट डिफेंस एग्जीबिशन। भैया एशिया का सबसे बड़ा डिफेंस एक्सपो जो है that will be held in Gandhinagar. ठीक है, तो वो कहां हुआ? गांधीनगर। तो सबसे बड़ा जो डिफेंस एक्सपो है पूरी एशिया का इस बार that will be hosted और हेल्ड इन योर गांधीनगर। आते हैं जी जरा आगे, आते हैं जरा आगे। इंडिया का fighter aircraft Tejas M K one has been showcased by India in the Singapore air show. Singapore के अंदर एक एयर शो हुआ और उस सिंगापुर एयर शो में, ठीक है, हमारा सोनार बांग्ला, <laughs> ठीक है, चलो हमारा तेजस एम के वन जो है एक एयर शो हुआ हमारे सिंगापुर के अंदर, तो Tejas M K one has participated, basically participated in that Singapore air show. Next आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं, एक अंडर सी समरसेबल व्हीकल है आपका मत्स्य 6000, ठीक है, और मत्स्य 6000 इज बेसिकली हमने एक मिशन लॉन्च किया, मैंने आपको प्रीवियस Current Affairs में बताया था समुद्रयान मिशन, और Samudrayaan mission is basically a manned mission जिसमें हम अंडर डेप्थ सी की स्टडी करने के लिए मिशन लेकर के आए समुद्रयान, और उस समुद्रयान में हमारा जो व्हीकल पार्टिसिपेट कर रहा है that is your Matsya 6000। तो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है भाई मत्स्य 6000 जो है वो कौन से मिशन से रिलेटेड है या किस चीज के लिए हम यूज कर रहे हैं, तो that is basically used for the Samudrayaan mission. चलिए 2024 नेक्स्ट आते हैं जी। अब हमारी डीआरडीओ और आईआईटी की टीम ने मिलकर के, ठीक है, DRDO and IIT Delhi successfully demonstrated, इन्होंने डेमोन्स्ट्रेट किया क्वांटम की distribution link between Prayagraj and Vindhyachal. अब देखो मोदी जी भैया वाराणसी के इलाके में तो छाए हुए हैं, ठीक है, तो सिंपल सी बात है कि वहां पे जितनी भी मेजर डेवलपमेंट्स आपके क्विकली हुए हैं तो वो आपको रिकैप करके रखने अपने दिमाग में कि क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक जो है वो डेमोन्स्ट्रेट की गई, मतलब उसका डेमो दिया गया between Prayagraj and Vindhyachal. Next आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं, Indian Navy received its twelfth and final anti submarine warfare aircraft P eight I from Boeing. तो बोइंग से हमने जो है एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर लिया, that is your P eighty one. तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं कि कौन सी चीज कहां से आई, और specially when we are preparing for defence तो हमारी जो मिलिट्री एक्सरसाइजेस वगैरह है वो काफी ज्यादा जरूरी हो जाती है। एक हमारी बाइएनियल एक्सरसाइज होती है मिलान 22, ठीक है, वो कंडक्ट की गई थी हमारी विशाखापट्टनम में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जो आपको फेब और मार्च से याद रखनी है। अब एक और आपकी मिलिट्री एक्सरसाइज है धर्म धर्मा गार्जन, ठीक है, धर्म गार्जन, और ये बेसिकली कंडक्ट हुई इंडिया और जापान के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज, और कंडक्ट कहां हुई? बेलगांव, कर्नाटका।
ठीक है, तो मैंने आपको लिखाया भी था कि जितनी भी मेजर आपकी इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइजेस होती हैं वो आपको याद रखनी है। और मैंने सबसे पहली करंट अफेयर की क्लास में आपको बताया था कि अगर आप भूल भी जाओ तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये एक्सरसाइज कौन सी कौन सी कंट्रीज के बीच में होती है। चलिए जरा आइए, अब हमारा एक वेटलैंड डे मनाया जाता है, ठीक है, तो wetland action for people and nature, तो wetland action for people and nature हमारा थीम था इस बार, जो हमारा वेटलैंड डे हमने सेलिब्रेट किया 2022 में ऑन सेकेंड February. चलिए अब देखो जितनी भी नई हमारी स्पीसीज मिलती हैं, चाहे वो किसी भी चीज की हो, हमने कुछ बटरफ्लाई की स्पीसीज पढ़ी, सारी की सारी स्पीसीज हम पढ़ते हैं, क्योंकि रिसेंटली सीडीएस जो है वो स्पीसीज पर क्वेश्चन डाल देता है आपका कि भैया ये जो स्पीसीज है किससे रिलेटेड है, कहाँ पाई गई है। तो हमारी जो central marine fisheries research institute है सीएमएफआरआई, उसने एक नई फिश जो है, नई फिश जो है वो डिस्कवर की, that is वाटा, ठीक है, कहाँ पे इंडियन कोस्ट में ये आपको मिली, न्यू कैरेंगिड स्पीसीज, कैरेंगिड और वाटा दोनों आपको बस नाम याद रखने हैं कि भैया कहाँ मिली इंडियन कोस्ट में, ये आपकी किसकी स्पीसीज है। आपको एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन पूछेगा कि भैया वाटा is basically recently which was in news is the species of, तो वो आपकी फिश की स्पीसीज है। नेक्स्ट न्यूज आते हैं। अब देखो फेब फोर को, फेब फोर को हमने हंड्रेड ईयर्स अपने सेलिब्रेट करे, किसके, चौरा चौरी जो हमारा इंसिडेंट था जिसकी वजह से हमारा इफेक्ट हुआ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, तो उसके सौ साल पूरे हो गए। तो हमने गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, तो हमने उसका हंड्रेड ईयर जो है वो सेलिब्रेट किया, किसका, चौरा चौरी इंसिडेंट का, ऑन फोर्थ फेब टू थाउजेंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट आते हैं जी। अब, अब क्या है कि हमारे जो फॉर्मर आईसीआईसीआई बैंकर थे जिनका नाम था माधबी पुरी, ठीक है, has been appointed as the new SEBI chairman. SEBI stands for security and exchange board of India. तो नए हमारे सेबी के जो चेयरमैन बने हैं that is your Madhabi Puri. तो आपको इनका नाम याद रखना है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि Madhabi Puri has been recently appointed as the chairman of the security and exchange board of India, which abbreviation for that is SEBI, replacing Ajay Tyagi. उससे पहले कौन होते थे सेबी के चेयरमैन? अजय त्यागी होते थे, बट उनको एक्सचेंज करके कौन बन गया, माधबी पुरी बन गए। चलिए अब देखो ये काफी इंटरेस्टिंग सा न्यूज है, ऐसे ये ऐसे न्यूज होते हैं, जय हिंद उत्कर्ष जय हिंद, ये कुछ ऐसे न्यूज होते हैं जो हमें एक बार में याद हो जाते हैं। आपके यूएस ने घोस्ट आर्मी बनाई थी during the world war two. USA has constituted ghost army during world war two. तो ये न्यूज उसी से रिलेटेड है जो यूएसए के प्रेसिडेंट हैं करंट जो बाइडन, उन्होंने एक नया बिल साइन किया घोस्ट आर्मी, ठीक है, ghost army congressional gold medal act to provide recognition. तो इन्होंने घोस्ट आर्मी को थोड़ी इज्जत देने के लिए, रिकॉग्नाइजेशन देने के लिए एक नया बिल यूएसए ने पास किया है। तो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि भाई घोस्ट आर्मी कौन सी कंट्री से रिलेटेड है या कब पार्टिसिपेट किया, तो that participated during your world war two. चलो, और आपका यूएस एक टाइगर टीम भी बनाता है, वो किसके लिए बनाता है वो मेरे को बताओ, टाइगर टीम।
अभी रिसेंटली जो आपका ये वॉर जो चल रहा है उसके कॉन्टेक्स्ट में यूएसए ने अनाउंस किया था कि they are forming their tiger team. Next आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं, ईरान ने एक नई मिसाइल बनाई है, that is your Kheibar Buster. Iran has made a new missile Kheibar Buster, और जिससे क्या होगा कि Iran with a reported range that would allow its reach both US bases in the region as well as targets inside its arc for Israel. तो इसने बेसिकली ध्यान में रखते हुए यूएस के बेसिस को और इसराइल के बेसिस को ईरान ने एक नई मिसाइल बनाई है खैबर बस्टर। तो Kheibar Buster is basically the missile of Iran, इतना आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट आते हैं जरा। अब देखो, एक तो हमारे यहाँ पे कुंभ होता है, ठीक है, Kumbh is the largest fair of our India, और कुंभ के बाद जो सेकंड लार्जेस्ट फेयर होता है that is your Medaram Jatara, और that was basically organised in Telangana, ठीक है। For that ministry of tribal affairs has sanction 2.26 crore, इतना आपको याद नहीं रखना है भाई। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने 2.26 करोड़ जो है, ठीक है, 2.26 करोड़ रुपए दिए थे, और जो आपका सेकंड लार्जेस्ट फेयर है उसका नाम आपको याद रखना है मेदाराम जतारा। नेक्स्ट आते हैं, तो ये हमारा न्यूज था भैया तेलंगाना में सेकंड लार्जेस्ट फेयर ऑर्गेनाइज कराया गया। अब आंध्र प्रदेश की जो स्टेट गवर्नमेंट है उसने क्या किया, रिसेंटली उन्होंने ऑर्डिनेंस पास किया। अब ऑर्डिनेंस कब पास होता है, हमने ऑर्डिनेंस के बारे में पढ़ा कि भैया प्रेसिडेंट के कॉन्टेक्स्ट में, गवर्नर के कॉन्टेक्स्ट में, तो कौन करता है ऑर्डिनेंस पास, या तो हमारे गवर्नर करेंगे या प्रेसिडेंट करेंगे। अगर हमारे गवर्नर ने यहाँ ऑर्डिनेंस पास किया है तो वो ऑर्डिनेंस पास क्यों होता है, दैट इज बेसिकली पास्ड जब आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली सेशन में नहीं होती और इमरजेंसी लॉ बनाना पड़ता है, तो हमारा क्या प्रोमलगेट होता है, ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट होता है। और ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट करके उन्होंने क्या करा, retirement age for its employees by 2 years to 62, तो उन्होंने एनहेंस कर दी रिटायरमेंट एज 2 इयर्स से, तो इस चीज को याद रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं जी जरा, next one is your Spituk Gustor, ठीक है, is an annual celebration of cultural and traditional heritage of Ladakh. तो ये एक फेस्टिवल है आपका जो लद्दाख के कल्चरल और ट्रेडिशनल हेरिटेज को ध्यान में रखते हुए उनके रिप्रेजेंटेशन के लिए बनाया जाता है। तो जितने भी फेस्टिवल्स हैं, काफी सारे 5-7 हमने फेस्टिवल्स आपके पढ़े हैं, वो सब आपको याद रखने हैं क्योंकि जरूरी है भैया। इस बार इंडिया फर्स्ट, इंडिया का एक जियोलॉजिकल पार्क भी बना भैया, कहाँ बना, वो बनाया बॉयज एंड गर्ल्स आपका मध्य प्रदेश में। सबसे पहला जूलॉजिकल पार्क बनाया जाएगा आपका कहाँ, मध्य प्रदेश, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। रिसेंटली एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है आपके गुजरात के अंदर, जो है आपकी खीजादिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और उसको रिसेंटली रामसार साइट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो क्वेश्चन यहां से आपके एग्जाम में बन सकता है कि भैया Khijadiya wildlife sanctuary is located in which one of the following state, या दूसरा दे देगा कि भाई which one of the following wildlife sanctuary which has been declared Ramsar site is situated in Gujarat. तो उसमें आपको दोनों तरीके से क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ सकता है। चलिए जरा आगे आते हैं, चलिए जरा आगे आते हैं। समझ में आ रही है चीजें है? ऐसा तो नहीं सर बहुत टेंशन है एग्जाम की सर। <laughs> पता नहीं क्या होगा, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का, बस आराम से प्यार से पेपर देके आओ। मैं बताऊंगा आपको कि कैसे कैसे आपको एग्जाम में कितने अटेम्प्ट रखने हैं, क्या रखना है, सारी की सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे, so don't worry for that. चलो अब आपकी एक और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बखीरा। तो Bakhira wildlife sanctuary which is located in Uttar Pradesh has been designated as Ramsar sites on the occasion of World Wetland Day. तो दो हमारी, एक तो हमारी बखीरा वाइल्ड लाइफ आपको याद रखनी है और दूसरी आपकी खीजादिया। तो Khijadiya is situated in Gujarat, Bakhira is basically situated in Uttar Pradesh, और दोनों को हमने रामसर साइट्स का जो है टैग दिया है। नेक्स्ट आते हैं जी जरा, अब आपका एक और फेस्टिवल होता है जो है आपका Khajuraho dance festival, and this basically happens in takes place in your Madhya Pradesh, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में आपको एक और फेस्टिवल याद रखना है यहाँ से। नेक्स्ट आते हैं जी, हमारा महाराष्ट्र जो है, महाराष्ट्र हैज टॉप्ड द लिस्ट, ठीक है, in the number of micro small and medium enterprise. जो हमारा एमएसएमई है, तो एमएसई से रिलेटेड पार्टिसिपेशन में महाराष्ट्र ने भैया टॉप किया है, तो ये चीज भी हमारे लिए जरूरी हो जाती है। चलो अब रिसेंटली हमारे इलेक्शंस हुए थे भैया फाइव स्टेट्स में, ठीक है। यहां हम पंजाब की बात कर रहे हैं, पंजाब में किसकी गवर्नमेंट बन गई? हमारी आपकी गवर्नमेंट बन गई। हमारे मफलर वाले भाई साहब जो है गवर्नमेंट बना करके ले गए, और उन्होंने जिसको सीएम बनाया है वो भी काफी बढ़िया आदमी दिखते हैं, <laughs> ठीक है। उन्होंने बोला है कि वो पियेंगे नहीं। चलो, तो in a bid to spread voter awareness among voters, Punjab state chief electoral officer, जो पंजाब स्टेट के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर थे, उन्होंने एक इलेक्शन का मास्कोट सेलेक्ट किया था शेरा, ठीक है। तो याद रखेंगे कि शेरा जो मास्कोट है वो पंजाब के लोगों में वोटिंग अवेयरनेस फैलाने के लिए पंजाब ने चुना था। चलिए जरा जरा आगे आते हैं। State owned THDC India Limited has signed a pact to build a 10,000 megawatt solar power project, ठीक है, इन राजस्थान। तो हमारे राजस्थान में एक जो है सोलर पावर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। मोबाइल रिपेयर में है वो, माय मोबाइल रिपेयर मैन। <laughs> अच्छा कैसे, रीजन भी तो बताया करो। चलो अब नेक्स्ट आते हैं गाइस, तो India first commercial scale biomass based, जो हमारा सबसे पहला कॉमर्शियल, कॉमर्शियल मतलब कि जो हमारा फॉर द बिजनेस और कॉमर्शियल सेक्टर के लिए यूज होगा, सबसे पहला बायोमास बेस्ड हाइड्रोजन प्लांट कहां पे बनाया जा रहा है? मध्य प्रदेश में। तो सबसे पहला हमारा biomass based hydrogen plant is being constructed in the Madhya Pradesh. चलिए नेक्स्ट आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं। जम्मू कश्मीर ने government signed a pact with New Zealand. अब देखो न्यूजीलैंड जो है वो ये हमारे आपके ठंडे इलाके हैं, तो Jammu and Kashmir government signed a pact with New Zealand for the transformation of the sheep farming sector in the J and K union territory. तो अपनी शीप फार्मिंग को एनहेंस करने के लिए, मफलर वाले भाई साहब, ठीक है, ने खुद बोला था, अच्छा चलो कोई बात नहीं। तो जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने एक पैक्ट साइन किया किसके साथ? न्यूजीलैंड के साथ। किससे related? Related to the sheep farming. Next आइए जी, नेक्स्ट आइए। अब हमारे एक स्टेट है हमारी है कर्नाटका, सब जानते हैं, बाबा बुदान हिल्स कौन सी कॉफी उगाई जाती है वहां, अरेबिका या रोबस्ट? बताओ। Which one of the coffee is grown on Baba Budan hills in abundant quantity? Coffee की बात की थी हमने कि भैया हमारी कॉफी उगाई जाती है बाबा बुदान हिल्स पे, सबसे ज्यादा कॉफी हम उगाते हैं, ठीक है। और दो हमारी वेराइटीज होती हैं, एक अरेबिका और एक रोबस्टा। तो जो फाइनेस्ट वेराइटी है वो हमारे यहाँ उगाई जाती है, उसका नाम बताएंगे जल्दी, दोनों में से कौन सी है। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ज्योग्राफी से। तो एक ऑपरेशन परिवर्तन, अब देखो ऑपरेशन परिवर्तन कर्नाटका गवर्नमेंट ने जो है चलाया, वो किस लिए? कैनबिस की खेती को रोकने के लिए। जो कैनबिस that means weed, जिसको आप गांजा बोलते हो, तो कैनबिस की खेती को रोकने के लिए ऑपरेशन परिवर्तन चलाया है आपकी कर्नाटका गवर्नमेंट ने। देखते हैं कितना रुकता है। फिर आते हैं जी, Maru Mahotsav is basically celebrated in the Madhya Pradesh. तो अगेन एम फॉर मारू महोत्सव, एम फॉर मध्य प्रदेश, तो this is also celebrated in Madhya Pradesh. चलिए जरा आगे आते हैं। आपकी वेस्ट बंगाल ने जो है लॉन्च किया है waste to wealth creation programme for women, जिसमें ये 50 वीमेन को लेंगे स्टार्टिंग में और उनके थ्रू जो है इस मिशन को आगे बढ़ाएंगे। तो waste to wealth creation is the mission of what? West Bengal, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आओ। अब जो हमारा मिजोरम है, अब देखो जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, आप जानते हो कि भैया वो लोग थोड़ा सा मतलब उनको लगता है, लगता क्या है कि ऐसा है जैसे Jammu and Kashmir north east के जितने भी जब हम बात करते हैं एक्सपर्ट्स जो चीजें बताते हैं या जितना आप लोग ऑब्जर्व करते हो, तो हम हमेशा ये पॉइंट डालते हैं कि भैया अगर हमें जम्मू कश्मीर के लोगों को सही रखना है, खुश रखना है या नॉर्थ ईस्टर्न को खुश रखना है, तो फर्स्ट सबसे पहला पॉइंट हम यही डालते हैं कि भाई मैन टू मैन कॉन्टेक्ट होना चाहिए। उनको ऐसा फील नहीं होना चाहिए कि भाई हम जो है काफी थोड़े अलग से हैं इस देश से। तो हमारे कुछ स्टेप्स इंडियन गवर्नमेंट ने रिसेंटली लिए हैं, जिनमें से एक ये है कि भाई वहां पे कुछ ऐसी चीजें बनाओ कि जिनसे पार्टिसिपेशन बढ़े वहां, ठीक है, लोगों का कल्चरल एक्सचेंज ज्यादा हो। तो मिजोरम में एक मोटर रेसिंग ट्रैक बनाया जा रहा है which will be the first in the eastern and north eastern states. तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का सबसे पहला मोटर रेसिंग ट्रैक जो है बनाया जा रहा है। और स्पोर्ट्स सबसे बेस्ट तरीका होता है, ठीक है, स्पोर्ट्स जो है वो सबसे बेस्ट तरीका होता है जिससे कि हम लोगों को साथ में रख पाए। नेक्स्ट आते हैं जी, ठीक है, हमारी दिल्ली पुलिस ने has become the first police force in the country जिसने स्मार्ट कार्ड आर्म लाइसेंस जारी किया, ठीक है, स्मार्ट कार्ड आर्म लाइसेंस। तो आर्म्स का जो लाइसेंस है that will be in the form of a smart card, और वो हमारा शुरू करा है किसने? दिल्ली ने, दिल्ली पुलिस। नेक्स्ट आते हैं, ठीक है, हमारा एक ऑपरेशन प्रोजेक्ट है रिवॉर्ड, ठीक है, reward for the project reward the World Bank has recently approved loan. तो वर्ल्ड बैंक ने हमारा प्रोजेक्ट रिवॉर्ड के लिए लोन सैंक्शन किया है for the governments of Karnataka and Odisha. अब बात आती है कि सर जो रिवॉर्ड है, रिवॉर्ड प्रोजेक्ट जो है, this is basically related to what? तो इसका मेन एम क्या है? To to implement rejuvenating watersheds for agricultural resilience. तो एग्रीकल्चरल से रिलेटेड हमारा इनोवेटिव डेवलपमेंट्स लाने के लिए एक जो प्रोजेक्ट चलाया है कर्नाटका और उड़ीसा ने रिवॉर्ड, और उनको कर्जा मिला है कहां से? वर्ल्ड बैंक से। तो आपको एग्जामिनर पूछ लेगा कि भाई रिवॉर्ड प्रोजेक्ट जो है वो किस चीज से रिलेटेड है। दूसरा, कि आ, हमारे वर्ल्ड बैंक कौन सी स्टेट से रिलेटेड है, वर्ल्ड बैंक ने इसको लोन दिया है, तो दो तीन चीजें आपकी यहाँ से बन जाती हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं, हमारी स्टेट गवर्नमेंट है असम की, तो the government of Assam has launched India's first night navigation mobile app for ferry services. तो जो आपकी फेरी सर्विसेज हैं, ठीक है, फेरी सर्विसेज मतलब जो वाटर में हमारी जितनी भी सर्विसेज हैं उनके लिए नेविगेशन के लिए हेल्प करने के लिए एक जो है सबसे पहला ऐप बनाया है हमारा किसने, आसाम ने। नेक्स्ट आएंगे, नेक्स्ट आते हैं, काफी इंटरेस्टिंग चीजें हुई है हमारी। चलो लेवेंडर, ठीक है, लेवेंडर आप सब जानते हो, आप जो है रूम फ्रेशनर भी लाते हो। Lavender has been designated as Doda brand product. और डोडा क्या है, डोडा डिस्ट्रिक्ट है आपकी जम्मू कश्मीर में, और that is basically said to the birth place of India's purple revolution और द कल्टीवेशन ऑफ लेवेंडर, ठीक है। तो जो सबसे पहले लेवेंडर हमारा उगा, उगा था that was in the Doda district of Jammu and Kashmir, और लेवेंडर हैज को डेजिग्नेट कर दिया गया डोडा का ब्रांड प्रोडक्ट किसने, जम्मू एंड कश्मीर ने। चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आते हैं। तो देखो सिंपल सी बात है कि हमारी जो असम की गवर्नमेंट है उसने एक फोर ईयर मेंटरशिप प्रोग्राम चलाया है जिसको बोलेंगे हम प्रोजेक्ट आरोहन। तो project Aarohan has been started by the Assam government, और वो क्यों स्टार्ट किया है, to provide guidance to the student to increase their own skills. भैया स्टूडेंट की स्किल्स को बढ़ाने के लिए असम की गवर्नमेंट ने आरोहन नाम का एक प्रोजेक्ट शुरू किया है जो एक चार ईयर का मेंटरशिप प्रोग्राम रहेगा जिसमें जो स्टूडेंट्स हैं उनकी स्किल्स को एनहेंस करने की बात की जाएगी। चलो अब देखो ये हमारा रिसेंटली न्यूज में था Venera D. Venera D is basically what, this is a proposed Russian space mission to the Venus, ठीक है। बस इतना याद रखोगे काम चल जाएगा कि आपका जो वेनेरा डी है सबसे पहले किसका मिशन है, रशिया का है। किस चीज के लिए है, that is the space mission to the Venus, ठीक है। चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट अब हमारी जो कनाडा है, ठीक है, रिसेंटली मैंने आपको पढ़ाया था कि एक कंट्री है हमारी कौन सी, उसका नाम मेरे को बताओ, जिसने टेबलेट जो है वो अलाउ कर दी थी as a Covid nineteen vaccination. और यहाँ पे कनाडा ने first plant based COVID nineteen vaccine जो है ऑथराइजेशन दे दिया है उसको यूज करने के लिए कोविड नाइनटीन वैक्सीन, जो कि प्लांट बेस्ड होगी, यानी कि प्लांट से बनाई जाएगी। और ये टू डोज वैक्सीन होगी, इसका नाम आपको याद रखना है मेडिकागो, ठीक है। Can be given adults who are aged between अठारह to sixty four, eighteen to sixty four years की एज में जो है उनको मेडिकागो लगाई जा सकती है। And Medicago is basically a vaccine जिसको ऑथराइजेशन मिला है किससे, कैनेडियन गवर्नमेंट से, और वो कंप्लीटली प्लांट बेस्ड आपकी वैक्सीन है। नेक्स्ट आते हैं, अब देखो इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, अभी रिसेंटली पूछा था, तो वो उसमें भी आंसर यूएसए ही था आपका। भैया यूएसए जो है इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर रहा आपका दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस में सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर हमारा रहा कौन, वो रहा हमारा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, और दूसरे नंबर पर रहा हमारा चाइना। तो कभी यूएस होता है कभी चाइना होता है, इन सबसे हमारा चलता रहता है। चलो Next, United Kingdom, very good Vishwesh, yes you are right. चलो अब आते हैं आगे। अब भैया इंडिया भी, अब कोविड नाइनटीन वैक्सीन की बात हो रही है तो हम भी इंडिया वाले हैं, हम भी कुछ ना कुछ तो जबरदस्त करते ही रहते हैं। तो इंडिया जो है आपकी पहली कंट्री बनी in the whole world to administer a DNA vaccine against COVID nineteen, ठीक है, और उसका नाम होगा आपका जाइकोव डी, ठीक है। World's first plasmid DNA vaccine has been produced by Ahmedabad based vaccine manufacturers Zydus Cadila. तो बस आप सिंपल से याद रखो कि जाइकोव डी क्या है, एक वैक्सीन है, कौन सी कंट्री की है, इंडिया की है, और क्या है, सबसे पहली डीएनए बेस्ड हमारी वैक्सीन ये लगाई जाएगी। नेक्स्ट आते हैं। अब देखो हमारे मध्य प्रदेश के दिमाग में आया, हमारे इंदौर के दिमाग में आया कि यार हर बार मैं क्लीन सिटी तो बन जाता हूँ, ठीक है, क्लीनेस्ट सिटी तो मैं बन जाता हूँ देश का, थोड़ा और भी कुछ करा जाए जो काफी यूनिक सा हो, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा, अपना जो आपकी सेंट्रल जेल है इंदौर की, इन्होंने एक अपना रेडियो शुरू करा है जिसका नाम है जेल वानी एफ एम 18.77, ठीक है, 93.5 एफ एम है, लेकिन ये आपके इंदौर की सेंट्रल जेल का अपना रेडियो है जिसका नाम है जेल वानी। और इसके थ्रू क्या है कि बेसिकली इंफॉर्मेशन दी जाएगी, जो जेल में लोग रहेंगे उनको पता लगेगा कि भाई बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ठीक है, और उनको हेल्थ इश्यूज और सोशल इश्यूज से भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो आपको सिंपल सी बात याद रखनी है, जेल वाणी बेसिकली क्या है, ये एक रेडियो चैनल है, किसने स्टार्ट किया है, आपकी central jail of Indore, Madhya Pradesh. Next आते हैं, नेक्स्ट आते हैं, जो हमारी एक स्कीम है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना P M K S Y, ठीक है, उसका टाइम बढ़ा करके हमने उसको एक्सटेंड कर दिया है till March 2026 with the allocation of 4600 crore rupees. तो हमारी ये जो स्कीम है वो अब चलेगी कब तक, मार्च 2026 तक ये हमारी कंटिन्यू की जाएगी। नेक्स्ट आइए, हमारी एक और स्कीम है सेहत, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ई हेल्थ असिस्टेंट, ठीक है, services e health assistance and tele consultation, जरूर याद रखना फुल फॉर्म सारी स्कीम्स की, इसीलिए मैंने सारी जहां जितनी भी आपको मैंने स्कीम्स बता रखी हैं, then I there I have specified कि भैया इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो services e health assistance and tele consultation ये एक स्कीम है जिसको कौन इंप्लीमेंट करेगा, will be implemented by ministry of defence under which home delivery of medicine has been started, ठीक है। तो आप याद रखोगे कि सेहत जो है स्कीम हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री ने शुरू की है और इसमें होम डिलीवरी की जाएगी किसकी, मेडिसिन की, services e health assistant and tele consultation, इस पर सेहत स्टैंड फॉर दिस। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आते हैं आपका अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क है गुड़गांव के अंदर। अब देखो सोचने में थोड़ा मजबूर हो जाता है आदमी कि भाई बायोडाइवर्सिटी पार्क गुड़गांव में भी हो सकता है क्या, ठीक है, तो इसीलिए मैंने यहाँ ये डाला है कि Aravali biodiversity park is situated in Gurgaon and has been declared as India's first other effective area based conservative measures OECM side by the International Union IUCN। तो IUCN ने हमारा अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क जो कि गुड़गांव में सिचुएटेड है, उसको सबसे पहला क्या दिया है? OECM साइट बनाया है IUCN ने, ठीक है। तो सिंपल सी बात याद रखोगे तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। सिंपल सा ही क्वेश्चन बनेगा कि अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क कहां पर है, वो है हमारा गुड़गांव में। नेक्स्ट आते हैं हमारे भाई साहब पीएम मोदी जी, ठीक है, ये तो हमेशा न्यूज में रहते हैं। तो हमारे पीएम साहब ने क्या करा, he has unveiled statue of equality, और ये कहां पे बनाया जाएगा? हैदराबाद में। और किसकी याद में ये बनाया जा रहा है? एक हमारे भक्ति सेंट थे श्री रामानुज रामा, ठीक है, श्री रामानुजाचार्य, उनकी जो है कमेमोरेशन में बनाया जा रहा है। And this is your statue of equality, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि भाई स्टैचू ऑफ इक्वालिटी कहां बना रहे हैं? हैदराबाद में। किसकी याद में मनाया जा रहा है? एक भक्ति सेंट है हमारे रामानुजाचार्य, उनके कमेमोरेशन, उनकी याद में बनाया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट आपका कि जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने डिसाइड किया to continue the scheme of Rashtriya Yuva Sashaktikaran Karyakram R Y S K for another five years. तो हमारी ये जो आर वाई एस के स्कीम है इसको भी पांच साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। नेक्स्ट आते हैं, ये काफी इंटरेस्टिंग है आप लोगों के लिए, वैसे भी आपको कैफे वैफे जाना पसंद है। तो एन इग्लू कैफे, इग्लू, ठीक है, name Snow Glue claim to be the world's largest cafe has been opened in Jammu and Kashmir. तो जाइए जरा <laughs> घूम के आइए, पर ये इतना सस्ता नहीं पड़ेगा, जाने के लिए भी खर्चा होगा, वहां तो होगा ही। तो जो इग्लू कैफे है जिसका नाम है स्नो ग्लू, वो आपका वर्ल्ड का सबसे बड़ा कैफे बनाया जा रहा है, कहाँ? जम्मू और कश्मीर के अंदर। नेक्स्ट आते हैं, जो हमारी अटल टनल है, Atal tunnel has officially been certified by the World Book of Records as the world's longest highway tunnel, ठीक है जी। तो हमारी अटल टनल को एक और टैग मिल गया कि भाई पूरे वर्ल्ड की सबसे लंबी हाईवे टनल है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सबसे बड़ी ये टनल है, सिंपल सी बात है, ठीक है, सिंपल सी बात है, this is situated above ten thousand feet. तो हम हाइट के हिसाब से बता रहे हैं भाई, इतनी लंबी हाइट पे आज तक किसी ने इतनी बड़ी टनल नहीं बनाई जितनी बड़ी हमने बनाई है अटल टनल। नेक्स्ट आते हैं, ठीक है, हमारी इंडियन रेलवे जो है, बहुत पैसा आ गया हमारी इंडियन रेलवे पे, उन्होंने कहा कुछ तूफान करा जाए, तो Indian Railway setting up country's biggest and world class wrestling academy. तो इंडियन रेलवे जो है हमारे देश की सबसे बड़ी रेसलिंग एकेडमी खोलने जा रहा है to support wrestling as a sport in Delhi. कहां पर? दिल्ली के अंदर, ठीक है जी। तो इंडियन रेलवे क्या खोल रहा है हमारा, हमारे देश की सबसे बड़ी रेसलिंग एकेडमी कहां पे? दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट आइए, हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है उन्होंने एक नई स्कीम अप्रूव की है, new India literacy programme, under which the term adult education will be replaced by education for all, ठीक है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की स्कीम आपकी न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम, हालांकि इसको पूछेगा नहीं क्योंकि लिटरेसी आ गया तो आप दिमाग लगा लोगे, सब बीआरओ का कमाल है। हाँ, तो आप बताओ सब लोग बीआरओ स्टैंड फॉर व्हाट. चलो, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, इसने न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम जो है अप्रूव किया है। नेक्स्ट आते हैं, हमारा जो डब्ल्यू एच ओ है तो डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, उसने W H O World Health Organization ने लॉन्च किया है एक क्विट टोबैको ऐप, ठीक है। और ये ऐप बनाया गया किस काम के लिए कि भाई ये हेल्प करेगा लोगों को सभी तरीके के तंबाकू प्रोडक्ट्स छोड़ने के लिए, चाहे वो बीड़ी, गुटखा, सिगरेट, पान मसाला जो भी होगा, ठीक है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऐप बनाया है क्विट टोबैको ऐप। तो क्विट टोबैको ऐप किसने बनाया? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, याद रखना। हमारे एक, एक पद्मश्री अवार्डी है और एक सोशल वर्कर थे इब्राहिम सुतार। अब बेचारे काफी बूढ़े हो गए थे, तो ही रिसेंटली पास्ड अवे, और इनको कबीर ऑफ कन्नड़ भी बोला जाता है, ठीक है। तो वो हमारे जो है ही पास्ड अवे। तो आप याद रखोगे कि भैया क्या करते थे बेसिकली। तो Sutar was known for his work towards spreading social and communal harmony. तो सोशल वर्कर थे हमारे और इनको पद्मश्री अवार्ड मिला था इब्राहिम सुतार को। नेक्स्ट आते हैं, हमारा जो स्विफ्ट है, स्विफ्ट बेसिकली स्टैंड्स फॉर, इसकी फुल फॉर्म थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मैंने इसलिए डाला है, ठीक है, थोड़ा न्यूज में आया था इसलिए। स्विफ्ट जो है stands for society for wild life interbank financial telecommunication, allows banks to relay information about financial transaction to one another. तो ये ऐप है जिसकी वजह से बाकी की सारी की एक लिंक मिलता है बैंक्स को आपस में इंफॉर्मेशन जानने के लिए। आइए, जो हमारा नेपाल है, पड़ोसी नेपाल, पड़ोसी नेपाल ने पहली फॉरेन कंट्री ऐसी बनी है जो इंडिया के यूपीआई सिस्टम को अडॉप्ट किया है उसने। तो आप नेपाल घूमने जाते हो तो आप फोन पे, गूगल पे वहां पे आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट आओ, नॉर्थ कोरिया ने टेस्ट फायर की है अपनी एक बैलिस्टिक मिसाइल, ठीक है, intermediate range ballistic missile I R M B, जिसका नाम है ह्वासंग 12। एक बाइक भी आती है ना ह्योसंग, चलो तो ह्योसंग 12 आपकी जो है एक बैलिस्टिक मिसाइल नॉर्थ कोरिया ने क्या की है, टेस्ट फायर की है। आइए जरा आगे, आइए जरा आगे, हमारी वर्ल्ड की first hydrogen based flying boat बनाई जाएगी, और कहां पे? दुबई में। तो ये ऐसे नए कारनामे तो दुबई में होते हैं। दुबई रिसेंटली और भी न्यूज में था आपके दुबई को, शायद मैंने डाला ही होगा आगे। सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट जो है दुबई एयरपोर्ट को टैग मिला फॉर एट्थ कंजिक्यूटिव ईयर, ठीक है, आठवीं बार लगातार इसको सबसे कंजेशन वाला यानी कि सबसे भीड़ भाड़ वाला एयरपोर्ट डिक्लेयर किया गया, क्योंकि वहां का टूरिज्म आप जानते हो बहुत बहुत ज्यादा टूरिज्म पे ही चलती है उनकी पूरी इकोनॉमी। नेक्स्ट आप, Sergio Mattarella has been re-elected as president of Italy. तो इटली जो है उसकी प्रेसिडेंट दोबारा से बन गई हमारी कौन? सर्जियो मैटरेला। इसको भी आप नाम याद रखोगे। चलो, द जेट नाम है, यस राइट। नेक्स्ट आते हैं, according to Tom Tom traffic index, ठीक है, Tom Tom traffic index, Istanbul city has emerged as the most congested cities in the world, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कंजेस्टेड सिटी का टैग मिला है हमारे किसको? इस्तानबुल को। और हमारा जो फ्रांस है वो होस्ट कर रहा है किसको? वन ओशियन समिट 2022। तो one ocean summit 2022 will be hosted by, will be hosted by France.
दुबई मस्त मचाता है। <laughs> अच्छा चलो अब हमारा towards a resilient planet ensuring a sustainable and equitable future is the theme of Energy and Resource Institute, ठीक है, वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट, जो हमारा वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट हुआ 2022 का, उसकी हमारी थीम क्या थी? टुवर्ड्स अ रेजिलिएंट प्लेनेट, इसको आप याद रखोगे। नेक्स्ट आओ, देखो जो हमारी जी ट्वेंटी समिट होनी है 2022 में, वो हो रही है हमारी इंडोनेशिया में। दो तीन चार फैक्ट्स हैं जी ट्वेंटी के, मैंने सारे यहीं डाल दिए हैं, वन बाय वन रिमेंबर रखना, रिमेंबर देम। जी ट्वेंटी जो समिट है वो 2022 में कहाँ हो रही है? इंडोनेशिया में। 2021 में जी ट्वेंटी समिट कहाँ हुई थी आपकी? वो हुई थी रोम, इटली। और जो 2022 की सिंपल सी बात है, हम बात कर रहे हैं 2022 में हो रही है हमारी इंडोनेशिया, और 2021 की हमारी हुई थी Italy, <coughs> sorry, will be held in Bali Indonesia. और 2023 में होगी हमारी कहां? इंडिया में। और इंडिया के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी आ जाएगी from first December to thirtieth November 2023, culminating with the G twenty summit in India 2023 में। तो इंडिया पर प्रेसिडेंसी भी आने वाली है और इंडिया में 2023 में आपकी जी ट्वेंटी समिट भी होने वाली है। नेक्स्ट आइए, ठीक है, हमारी एक रिपोर्ट आई, एनुअल फ्रंटायर्स रिपोर्ट, जिसको यूएन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के अंडर वो हमारी एक रिपोर्ट आती है, और उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डिक्लेयर किया गया कि भाई हमारी जो अफ्रीका है that is the most affected region due to wild fires. भैया सबसे ज्यादा affected region due to wild fires जो है वो हमारा कौन सा है? अफ्रीका है। Dubai international airport, DXB airport जो है वर्ल्ड का सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट बना आठ भी लगातार साल, ये मैं आपको बता चुका हूं। नेक्स्ट आओ, जो आपका इजराइल है has successfully tested naval configuration of the Iron Dome missile, Sea Dome, ठीक है। तो सी डोम मिसाइल का इन्होंने सक्सेसफुली टेस्ट किया है, किसने? इजराइल के। तो कौन सी कंट्री से बिलोंग करती है ये मिसाइल, आपको एग्जामिनर क्वेश्चन में पूछ सकता है। चलो, एक जियोलॉजिस्ट की टीम थी, उन्होंने एक क्रेटर डिस्कवर किया जिसका नाम दिया यिलान क्रेटर, और उसका कंट्री ऑफ ओरिजिन आपको याद रखना है कहां पर है ये, China. Crater is basically deep hole in the inside the earth. Next आओ, अब आते हैं आगे। हमारे बिल गेट्स को एक अवार्ड मिला, कौन? हिलाल ए पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान तो अवार्ड ही ऐसे देता है, हिलाल की जगह हलाल भी कर सकता था। तो Bill Gates has been conferred with Hilal Pakistan, जो सेकंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है किसमें? पाकिस्तान के हमारे देश में। नेक्स्ट आओ, जो हमारा 33वां एडिशन है अफ्रीकन यूनियन का, वो हमारा होने वाला है कहाँ? इथोपिया, ठीक है। चलो, और इसकी थीम क्या रहेगी? साइलेंसिंग द गन्स, तो भैया बंदूकें बंद करो, प्यार मोहब्बत की बातें करो, creating conducive conditions for Africa's development. So this is basically going to be the theme, silencing the guns of the African Union summit, जो हमारा होने वाला है इस बार कहाँ? इथोपिया के अंदर। नेक्स्ट आओ, अभी आपने सुना होगा, ठीक है, काफी सारे इंस्टाग्राम पे भी पोस्ट आ रहे थे, हमारे बिहार के एक प्लेयर है साकिबुल गानी, और साकिबुल गानी ऐसे फर्स्ट प्लेयर बने जिन्होंने अपने फर्स्ट क्लास क्रिकेट के डेब्यू पे आपकी ट्रिपल सेंचुरी मार दी। ट्रिपल सेंचुरी जडेजा ने भी मारी थी, सहवाग ने भी मार रखी है, पर इन्होंने भैया अपने डेब्यू को मार दी। इन्होंने बनाए 341 रन 405 बॉलों में, ठीक है। चलो ये बात है आपके अंडर 19 की। अंडर 19 का वर्ल्ड कप कौन जीता इस बार? हु वॉन द, ठीक है, से no to guns yes to Tinder. अच्छा, पेपर देने के इरादे नहीं लग रहे मुझे आपके। आ गया हो। आपने कहा कि भैया इंडिया जो है, सॉरी मैं बात कर रहा था आपसे कि आपका जो वर्ल्ड कप है अंडर 19 वर्ल्ड कप, इस बार India again won the under 19 world cup और पांचवी बार हमने जीता, ठीक है, पांचवी बार जीता इंग्लैंड को 4 विकेट से हरा करके। एक हमारा साइक्लोन भी आया, साइक्लोन एमनाती, ठीक है, और वो आया है हमारा कहां पे, मेडागास्कर की कोस्ट पे, याद रखेंगे। चलो फिर हमारे कुछ फिल्म फेयर अवार्ड्स वगैरह होते हैं, ठीक है, दादा भाई साहब फाल्के अवार्ड, तो उसमें आपके जो एक रणवीर सिंह है, आपके एक्टर हैं रणवीर सिंह, ठीक है, चीते की चाल बाज की नजर, तो रणवीर सिंह को भैया बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है for his performance in the movie 83, जो कपिल देव की बायोग्राफी पे उन्होंने मूवी बनाई है 83, ठीक है, दोनों मियां बीवी ने मिलकर इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। और कृति सेनन को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला for his, for her, sorry, for her performance in the movie Mimi, ठीक है, मिमी मूवी जो है उसके लिए आपको किसको मिला, कृति सेनन को, जिसमें सरोगेसी की बात की गई थी। अगर आपने वो मूवी देखी होगी तो उसमें वो सरोगेट मदर बनती है, तो मिमी मूवी के लिए मिला। अच्छा, बेस्ट मूवी का अवार्ड किसको मिला, मूवी ऑफ द ईयर मिला आपके पुष्पा, ठीक है, पुष्पा समझ के क्या बोलता वो, फ्लावर समझा क्या, फायर है अपन, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, चलो एक आपका रिसेंटली एक वॉल्केनिक इरप्शन हुआ और ये आपके दो आइलैंड्स हैं, हुंगा टोंगा एंड हुंगा। अब इसका कुछ भी प्रोनाउंसिएशन आप कर सकते हो, पता नहीं, ठीक है। अब ये इतना फेमस क्यों है, क्योंकि पिछले 10 से 15 सालों में, डेढ़ से दो डिकेड्स में ये सबसे बड़ा हमारा वोल्केनो आया और इसके जो फ्यूम्स थे, ठीक है, reach the stratosphere and cause significant regional effects. तो काफी ज्यादा इसने हमारे एनवायरनमेंट को इफेक्ट किया। एग्जाम के बाद देखूंगा। <laughs> अच्छा चलो, अब हमारी जो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में एक स्पीसीज पाई जाती है कोयलास, ठीक है। अब कोलास जो है वो काफी एब्यूडेंटली हमारे ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते थे और काफी ज्यादा फेमस भी हैं कंगारू की तरह, बट ऑस्ट्रेलिया ने उनको recently as a endangered species declare कर दिया है। तो koalas has been declared as the endangered species by the Australia, ठीक है गाइस। तो ये हमने आपके डिस्कस किए, थोड़ा जल्दी मैंने इसलिए किया जिससे कि आप तुरंत क्लास देख के दो तीन बार पढ़ लो तो आपको सारी की सारी चीजें याद हो जाए। So they were the current affairs of your Feb plus March, जितने भी इंपॉर्टेंट थे तो हमने सारे Current Affairs कर लिए हैं, मतलब पहले तो आपने सब कर ही रखे हैं, ठीक है। चलो सर वो वोल्केनो का मेसोस्फीयर, हाँ लेटली मेसोस्फीयर, ये मैंने जहां से न्यूज डाला है ना वहां स्ट्रेटोस्फीयर मेंशन होगा, बट लेटली मेसोस्फीयर, ठीक है। मैंने आपको सिखाया था एमएसटी, तो troposphere, stratosphere, then comes is your mesosphere. तो मैंने जहां से वो न्यूज लिया है तो वो स्ट्रेटोस्फीयर के टाइम का बता रहे होंगे, लेटर जो उसके इरप्शंस थे मेसोस्फीयर की बात कर रहे हैं। चलो तो गाइज ये हमारे सारे Current Affairs हमने डिस्कस कर लिए हैं, बाकी सब कुछ हम पढ़ ही चुके हैं, आपका एग्जाम भी परसों आ ही गया है, तो अब ज़्यादा टेंशन लेनी नहीं है। जितना जो पढ़ रखा है मन करे तो उसको रीड करो, ठीक है, मन करे तो उसको रीड करो, और कल दोपहर के बाद से ज़्यादा पढ़ने की मत सोचना, तो फटाफट से उन चीज़ों को रिवाइज करो। और मेरी तरफ से सबको ऑल द बेस्ट है, ठीक है, अच्छे से पेपर देना, काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी हैं, अपने ऊपर ट्रस्ट रखो, बाकी तो सब अच्छा है ही, ठीक है। मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा, सर आपका एग्जाम सेंटर कहाँ गया है? मेरा क्या करोगे जान के, <laughs> चलो तो बात करते हैं बाकी एग्जाम आपको कैसे अटेम्प्ट करना है वो सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो उसमें ध्यान रखेंगे कि कितने अटेम्प्ट आपको रखने हैं, कितना कैलकुलेटेड रिस्क लेना है, अगर एलिमिनेशन यूज़ करना है तो किस लेवल तक एलिमिनेशन यूज़ करने के लिए जाना है, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। लास्ट में बस इतना कहना चाहूँगा कि बहुत मेहनत कर ली, ठीक है, इसी दिन के लिए हम मेहनत कर रहे हैं परसों के लिए, तो जितनी भी मेहनत हमने अब तक की है, nothing will go in vain, कुछ भी आपका बेकार नहीं जाएगा। सो जस्ट स्टे काम, जितनी चीज़ें आती हैं उनको दो तीन बार रीड कर लो, जहाँ भी आपने नोट्स बनाए हैं कैसे भी करे हैं, एक दो बार उनको आ, आप रीड कर सकते हो अगर आपको शांति नहीं हुई है, ठीक है, होती भी नहीं है शांति। अब मैं ये कह दूं कि लास्ट का डे है कुछ मत पढ़ो, तो ऐसा होता नहीं है। मैं भी पेपर जब देता था अभी भी, मेरा भी मन कर लेता है कि चलो पढ़ लेते हैं, तो that completely depends on you, but don't panic at all, ठीक है, चाहे वो आपका पढ़ने का मन हो या ना हो, बिकॉज जितनी भी अब तक की आपकी नॉलेज है उसको अगर आप इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करोगे अपने पेपर में तो definitely you are going to good get very good results. Okay guys, fine. चलो तो गाइस खत्म करता हूं इस क्लास को, और एक वीडियो मैं आपके लिए डालने वाला हूं जिसमें मैं आपको सारी की सारी चीजें बताऊंगा कि how you have to deal with questions and different portions. तो वो 10 से 12 मिनट की जो वीडियो होगी उसको जरूर देख लेना। और बाकी it was a great journey with you people, ठीक है, फिर से कंटिन्यू करेंगे 10 अप्रैल के बाद, कुछ ना कुछ पढ़ते रहेंगे, डोंट वरी, ठीक है, यूट्यूब पे भी। तो बाकी अच्छे से पेपर दे के आओ, ठीक है, सबको ऑल द बेस्ट है मेरी तरफ से, सबको ब्लेसिंग्स है, और अच्छे से जाना, बढ़िया एकदम मस्त तैयार होके, और बहुत ही काम दिमाग के साथ जाना पेपर में, बहुत प्यार से पेपर करना, जितनी चीज़ें आपको आती हैं खुद के ऊपर ट्रस्ट रख के उनको सॉल्व करना, ठीक है। सो गाइस आज की क्लास इतनी ही, bye bye everyone, take care, जय हिंद, and once again all the best for your examination. Bye everyone, जय हिंद गाइस।